असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स उमेद है कि आप सब खेरेत से होंगे तो कल जो मैं वीडियो नहीं डाल पाया था तो आज मैं यह वीडियो बना रहा हूं स्टुडेंट्स के लिए तो टूडेज जो हमारा टापक है ये हम हमारा जो टापक है वो अदिशनल क्वेशे करेंगे. The first very question that is, what is meant by the Buddhist Daimant Sutra? जो Buddhist Daimant Sutra है, वो क्या है? तो इसका आंसर है, the Buddhist Daimant Sutra is the oldest Japanese book. Buddhist Daimant Sutra जो थी, वो एक जापन की पुरानी किताब जी. Oldest. पुरानी तरी किताब में से एक किताब जिसका नाम था, Buddhist Daimant Sutra. It was printed in 868 AD. इसको प्रेंटिक किया गया, इसको छपा गया था 868 AD में. After the death or anodinomy of Hz. A.S. It contains six sheets of text. इसमें text के जो sheets हैं, वो six हैं. I hope ये understood हो गया. येने Buddhist Daimant Sutra is the oldest Japanese book. It was printed in 868 AD and it contains six sheets of the text. दोसरा question जो है ये हैं, define slick route. This is a very important question कि slick route क्या था. And why the slick route was known as slick route and why later it became known as a slick road. Let's see. Slick route को हम, slick route इस लिए बोलते हैं क्योंकि only इस route से छेना का ही slick जो था, वो import होता था. दूसरे मुलकों में import होता था. यहां से trade होता था. इसकी तुजारत होती थी चेना से. So this is why this is known as slick road. Also called slick road, इसको हम slick road भी कहते हैं, was an ancient trade of चेना. ये चेना का एक ancient trading network था, एक route था, जहां से वो trade कर रहे थे, where first Chinese slick was imported. जहां से चेना का जो slick था, इसमें imported होता था, जहां से shift होता था, बाकें country उनमें. इट लिंकिंग चेना with the west, ये चेना को link कता था, जोड़ता है with the west. मगरी मुमाल हमें कुछ countries था था उनके साथ. And carried goods, और यहां से वो goods लेते थे, and ideas, और ideas भी between the two great civilization, खासका दो civilizations थी उस वाकत, बहुती बैतरीन civilizations, एक चेना, और दूसरा रूम, और रूम और चेना, इसके बार में एक शियर में आरज करूँगा, युनान मिस्र रूमा सब मिट गए जहां से, युनान मिस्र रूमा सब मिट गए जहां से, अब तक मगर हिबा की नामो निशा हमारा, no doubt कि वो जो civilization थी, कि वो उनका जो development था, वो इस पर हम ज़्यादा stress नहीं देते आज कर, लेकिन फिर भी उनका जो नाम है, that touch the skies, आसमान को छोने वाला, इसके बाद, in 1877, 1877 में क्या हुआ, it was named as the Silk Road, Silk Road को दूसरा नाम दिया गया, Silk Road, क्यों दिया गया, और किस ने दिया, by Ferdinand, Warren, Richthoppen, जो Ferdinand, Warren, Richthoppen था, इसने Silk Road को, Silk Road कहा, क्योंकि अब इस रूट से सिर्फ trade ही नहीं होता था, बिल्कि इसको आप पिलिग्रिमर्स ने भी यूज़ किया, ट्रैवलर्स ने भी यूज़ किया, अगर हम बात करेंगे, तो इंडरे से कुछ सपाइसे ट्रैवल होती थे वेस्टरन कंट्री में, और जो हमारे पास पोटेटो यह चिली यह कुछ बागी चीज़ जो थी, इनको हम एक्सपोर्ट कहते थे, फ्रॉम एमरिका, तो इस तरह से इस रूट को जो है, इसको सिलिक रूड कहा गया, बाइफोर्टिनन वहान रिच्थापन, फोर्टिनन वहान रिच्थापन वहास बीसके ली एन इंचेंट जर्मन जियोग्राफर, जिसने इसको सिलिक रूड के नाम से फुकारा शूरू किया, इसके बाद और एक क्वेशन है, पैनी मैगजीन क्या था? तो थीज मैगजीन से लेकर 1835 में इंग्लेंड में कुछ नियूस पैपरस को छापा गया है, और इन नियूस पैपरस में जो इसका मैन इंटेंचान था, इन इन मैगजीन का इन रिसालों का जो मैन इंटेंचान था, जो खास मकसद था इनका वो ये था, कि वुमेन्स की एजुकेशन को सबसे ज़्यादा सिट्रस दे जाए, और खासकर वुमेन्स को अपलिपमेंट किया जाए, और साथ ही साथ जो वर्किंग क्लास है, उनको एजुकेशन दे दी जाए, तो नेक्स्ट क्वेस्टन जो हमारा है वो है, वो वाज बैगम रुकाय सखावत हुसेन, बैगम रुकाय सखावत हुसेन कौन थी, तो बैगम रुकाय सखावत हुसेन, वाज नोटन एजुकेशनिस्ट वो एक बहुती बड़ी एजुकेशनिस्ट थी, and a literary figure एक literary figure literary पढ़ने वाली आवरत she was a Bengali feminist वो एक Bengali की feminist थी feminist अगर हम कहेंगे तो हम उस woman को कह सकते है feminist one who start a movement or one who raise her voice against the men that women should be given the equal rights like that of the men कि women को भी बराबर rights दे दे जाए if we compare comparison करेंगे तो तो बेंगर काई शकाथ हुशन वाज Bengali feminist थी वो thinker भी थी writer भी थी educator भी थी she is widely regarded as a pioneer of women's liberation in South Asia आला सत्य पर आला मकाम पर उसको एक बहुत ही ऐच्छे नाम से जाना जाता है कि जो कुछ उसने एक बहुत ही बड़ा contribution दिया था उसने एक तहरीक शुरू की जिसका नाम था woman is liberation in South Asia जुनूबी एशा में उसने एक महिम चलाए थी तहरीक चलाए थी women's को लेकर तो जिसका नाम था woman is liberation in South Asia liberation means आजादी freedom तो बारन ये हुई थी 9th of December 1880 रंगपोर डिस्टिक बंगलाडेश तो बंगलाडेश में इसका जनम हुआ था 9th of December 1880 रंगपोर डिस्टिक ये रंगपोर डिस्टिक जह है ये बंगलाडेश में है तो इनकी death जब हुई तो उस वकत 9th December था obviously this is a coincidence तो 1932 year Kolkata now Kolkata Kolkata ये Kolkata जुसका उपढ़ते इसके बात over a question who took hand printing from China to Japan as we know China के पास सबसे पहले जो printing press थी वो थी woodblock लकडी की बनी हुई तो China was among these countries who was who was having such kind of technology like how to print the material तो China से printing hand printing को Japan किसने ले लिया तो answer obviously by Buddhist machineries around 770 AD चेना से जिन शक्सियत उने जापान तक printing का concept लिया वो Buddhist machineries थी वो Buddhism परचार करने वाले Buddhist के हामी थी जो Buddhism फैला रही थी उन्होंने लिया चेना से इस कंस्काप्ट को कहा Japan 770 AD में इसके बाद और एक question है who invented printing press in modern Europe modern Europe जो आजकल का Europe है इस में printing press को किस ने develop किया तो answer हमारा रहेगा by John Gutenberg in 1448 AD और John Gutenberg के बारे में we are well aware he was a son of a merchant और जिनके पास बहुत ज़्यादा जमीन थी और ये जो John Gutenberg था उसने first printing press जो थी वो develop की परफेक्ट किया उस system को 1448 में तो इसले उसने उसका नाम रखा Gutenberg press और Gutenberg press I think was the first very printing press in the European continent जिसने पहनी बुग जो प्रंट की वो थी Bible and 180 copies को तयार किया गया और in 180 copies को प्रंट देने में तयार करने में it took almost 3 years to produce them तो Bible was the first very book which was printed तो Gutenberg press invented by John Gutenberg from the Strasbourg, Germany तो इसको 3 साल लगए मुकमल करने में प्रंट करने में प्रंट करने में तयार करने में इसके बाद ओर एक क्वेस्टन है Where did the earliest kind of printed technology develop अगर हम पहले printed technology की बात करेंगे शुरू की तो वह कहां से developed हुई तो obviously हमारा answer रेगा China China सबसे number one पर आता है, number one especially in population, तो development में भी, तो China was the first country जिनके पास ये print technology थी, साथ ही साथ Japan, Japan से फिर Korea this was a system of hand printing लेकिन ये कोई mechanical printing नहीं थी, but it was only a system of hand printing, hand printing जिसको manuscripts बोलते हैं कि mostly the record was written by hand, a person was dictating another one was writing and third one was just editing, तो ऐसा process चल रहा था कि एक परसन जो था, वो बोल रहा था, दूसरा लिखता था, तीसरा इसमें editing करता था, तो इसको हम बोलते हैं manuscript, manuscript means something which is written by hand तो technology थी ही नहीं उस वकत तो China के पास जो था, वो इस वकत जो लिखते थी, वो अपने हाथों से लिखते थी तो जुसको हम बोलते है hand printing इसके बाद question हमारा है, who introduced hand printing technology into jump on and when hand printing हाथ की छफा हुई technology को jump on किसने लिया और कब तो answer रहेगा, Buddhist missionaries from China, China से जो Buddhist missionaries थे, जो Buddhism को separate कर रहे थे, फैला रहे थे, Buddhism की दावत देते थे थे लोगों को उन्होंने चैना से जंपान लिया ये concept around 768 to 770 AD which country was having wood block print first, wood block जो एक printing press थी, लकड़ी की बनी हुई, तो इकिस country के पास पहले थी, तो answer है चैना, चैना के पास wood block थी, जिसको फिर stitch किया जाता था फिर ink डाली जाती थी अलफा बीटर पे फिर उसको बंद करके फिर एक साइड में उसको प्रिंट किया जाता था फिर दूसरी तरफ तो next question है define volume, volume क्या होता है appachment made from the skin of animals especially goat जब हम किसी animal especially goat की खाल को उतारते हैं और फिर इसको dry करके, फिर इसमें उस टाइम क्या होता है यह तो leafs पे लिखा जाता था यह walls पे तो सबसे important जो उस वक्त यूज होता था leaf that was named as बोज पत्रा बोज पत्रा यह वैजिक टाइम में होता था बोज पत्रा तो animals की second curl को उतार कर फिर इनको dry करके इसमें नमक दिया जाता था फिर इनको सुखा कर इस पे फिर inscribing की जाते थी inscribing की जाता था inscribing में लिखा जाता था जिसको हम बोलते हैं who was John Gutenberg John Gutenberg काउन था तो answer the son of a merchant John Gutenberg was the son of a merchant यह सोधागर का बेटा था from Strasbourg, Germany Strasbourg जो है एक स्टी है Germany जो है यह कंट्री है European continent में है तो he belong to a very rich agriculture family यह एक बहुत ही बड़े agriculture खांदान से तालोग रखता था जिनके पास काफी जमीन थी खासकर उस वक्त के agriculture class को junkers बोलते थे junkers तो he developed his first known printing press in Europe इसने अपनी first जो मशूर printing press थी जिसको मुएबुल प्रिंटिंग प्रेस भी कहते थे आज भी कहते हैं मुएबुल प्रिंटिंग प्रेस और ये जोन गुटनबर्ग की press जो थी वो 300 years तक Europe की printing press चली 300 years तक तो जोन गुटनबर्ग ने first printing press Europe में develop की in 1430s known as गुटनबर्ग press and perfected it in 1448 या थो गुटनबर्ग's press कौन सी बुक को गुटनबर्ग प्रेस से प्रिंटि किया गया है तो answer is obviously Bible जिस Bible को 3 साल लगए और 180 copies को प्रोडूस किया गया जिसमें 3 साल लगए I think it's enough Thanks, have a nice day